हेलो, नमस्कार, प्रणाम आप सबसे। आज हम लाइव आ रहे हैं आप लोगों को एक जानकारी देने के लिए और इस जानकारी को आप लोग ध्यान से सुनिएगा। My nation is excellent prime minister Shri Narendra Modi ji ने ये बोले हैं कि हमारा देश बहुत आगे बढ़ेगा, लेकिन कहते हैं डेमोक्रेसी है, माय नेशन is democracy यानी लोकतंत्र है, लेकिन नाममात्र का डेमोक्रेसी यहाँ पर है, लोकतंत्र है। चूँकि जानते हो कि इस देश में जातिवाद, भ्रष्टाचार और रसूख का बोला वाला है। चूँकि जातिवाद, भ्रष्टाचार सबसे ज़्यादा है, इसलिए कलेक्टर देश का ही नहीं बल्कि विश्व का कलेक्टर जो होता है वो जिला का मेन मालिक होता है। तो ऐसे संवैधानिक पदों पर कलेक्टर जो होते हैं तो जाति और पाति देखकर जब नियुक्ति हो जाती है तो बहुत शर्म आती है। इसलिए हम कह रहे हैं, चूँकि हम हैं Ajeet Kumar yadav, और देखिए यहाँ पे दिया है, ये फ़ोटो आप लोग देख रहे होंगे, बहुत अच्छे से स्पष्ट अक्षरों में यहाँ पे लिखा है। यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का ये तस्वीर देख लो, अच्छे से लगी है ना, ये डिबेट हो रहा है। इसमें आपके कलेक्टर हैं, कहाँ के हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। जागीर कलेक्टर यशवंत कुमार नहीं बता पाए जिले के गांव, जिले के गांव और पंचायतों की सही संख्या। बताइए, एक कलेक्टर को अपने जिला, अपने गांव और अपने कितनी पंचायत उस डिस्ट्रिक्ट में ये जानकारी नहीं है, तो कैसा कलेक्टर, कौन इसका निर्माण मतलब नियुक्ति किया है? जात पात के आधार पर ही तो हुआ है। चूँकि हिंदुस्तान की जात पात एक खूबसूरती है, जात पात जो व्यक्ति नहीं करेगा वो आगे कैसे बढ़ पाएगा? भाई रिश्ता करना है अपने जाति में तो जात पात तो करवा ही करेगा। आप ही बताओ कि आप जब सोलह घंटा अपने परिवार में जात पात में रहना है, कितने घंटा? सोलह घंटा। कितने? सोलह घंटे। और एक दिन रात में चौबीस घंटा होता है, तो सोलह घंटा आप अपने परिवार में रहोगे जात पात में, और ओनली वन चार घंटे की आठ सॉरी आठ घंटे आप मात्र विदाउट जात पात यानी जात पात से हटकर एक संवैधानिक पद पर रहोगे, तो सोलह घंटा आठ घंटा सोलह घंटों को आप कैसे भुला पाओगे?
आप सोलह घंटा अपने भाई बंधु पत्नी बच्चे में रह रहे हो तो आठ घंटे उनको कैसे भुला जाओगे आठ घंटे में, बताइए। तो रियल जाहिर सी बात है कि जाति पाति होता है, इसी आधार पर कलेक्टर की नियुक्ति होती है। ये गरीब लोगों के लिए एक कहावत कही है गांव में, माँ बाबा कह रहे हैं कि देखने वाला हाथी का दांत अलग होता है और खाने वाला दांत अलग होता है। वही फार्मूला इसमें सेट हो रहा है। देखिए इसमें दिया है, क्या दिया है, इसको ध्यान से देखने की ज़रूरत है। उन्होंने लिखते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जागीर कलेक्टर यशवंत कुमार नहीं बता पाए जिले के गांव और पंचायत की सही संख्या। आई बात समझ में? और इन्होंने लिखते हैं, देखो यहाँ पर उन्होंने लिखा है, इस राज्य के एकमात्र जांजगीर जिले के कलेक्टर यशवंत कुमार से प्रधानमंत्री ने क्या पूछते हैं, जानते हो क्या पूछे हैं? पूछे हैं उन्होंने, उन्होंने पूछा जागीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के ग्यारह राज्यों, कितने इसमें दिया स्पष्ट देखो, देश के ग्यारह राज्यों के साठ कलेक्टरों की बी, की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक लेकर कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थिति की समीक्षा की। बैठक में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल व अलावा अफसरों के साथ पांच जिलों बलौ बलौदाबाजार, भाटापारा, रायगढ़, जांजगीर चांपा, कोरबा और बिलासपुर के कलेक्टर जुड़े थे। क्या इतने कलेक्टर जुड़े थे जिन्होंने पूछा, इसमें राज्य के एकमात्र जांजगीर जिले के कलेक्टर यशवंत कुमार से प्रधानमंत्री ने बात की। मोदी ने उससे जिले के गांव और ग्राम पंचायत, इस कलेक्टर से मोदी ने क्या पूछते हैं, उस गांव और जनपद, वो गांव और पंचायतों की संख्या पूछी, संख्या कितनी है, लेकिन कलेक्टर साहब सही संख्या नहीं बता पाए और अप, अप, अपने साथ साथ राज्य की भी जग हंसाई करवाए, बेइज्जती मतलब जग हंसाई, बेइज्जती करा दी। बैठक में केंद्रीय मंत्री गृह, बैठक में गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद थे और इसका लाइव प्रसारण भी हो रहा था। अफसरों के अनुसार बैठक के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कई जिलों के कलेक्टर से सीधी बात की। इस दौरान उन्होंने जांजगीर कलेक्टर से पूछा कि आपके जिले में कितने गांव और कितनी पंचायतें। कलेक्टर ने बताया कि करीब चौदह सौ गांव और छः सात पंचायतें हैं। ये छः सात पंचायतें कैसे होता है? एक तहसील में सौ एक सौ पंद्रह <clears throat> पंचायतें होती हैं।
ठीक है, इस तरह से उन्होंने कितना मतलब एक कलेक्टर को बताओ अपने गांव की, अपनी पंचायत की, अपने तहसील, उस जिले की जानकारी नहीं हो, कलेक्टर कैसे हो जाता है? सोचो, ये कितने शर्म की बात है। ये कहते हैं my nation is the democracy, लोकतंत्र है, लोकतंत्र की तो हत्या हो रही है यहाँ पे। इस भारत देश की खूबसूरती है, जाति पात नहीं होगा तो फिर क्या होगा। इसके साथ ही, इससे साथ ही उन्होंने नहीं बता पाया। ये टोटल बातें आपको मैं इसमें बता रहा हूँ, आप विस्तार से देख लीजिए। तब मोदी जी ने कहा कि जब आपको सप्ताह जारी कलेक्टर ने जिले नव नवगढ़ में दस बिस्तर वाले कोविड सेंटर का मुख्यमंत्री बघेल विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत उद्घाटन करवाया था, लेकिन वहां कोई सेंटर बना ही नहीं था। इस वजह सरकार ने विपक्ष की आलोचना का शिकार बना। वहीं पे देखो उन्होंने कहा कोविड सेंटर बना है, कितना बना है कि अब जब उनके उनको यही नहीं मालूम है कि कई ठे गांव है, कई ठे पंचायत है, तो कोविड सेंटर क्या बता पाएंगे हैं। ऐसे ऐसे कलेक्टर की नियुक्ति हो रही है। आप देख लीजिए, इसमें मैं पूरा बता दे रहा हूँ और पूरा आप पढ़ लीजिएगा तो आपको पूरा डिटेरियल सब पता चल जाएगा विधिवत से कि देखो डेमो करेंसी नाम पर लोगों ने हत्या किया है। जो बन जाता है आदमी ने उन पर भरोसा करता है, भरोसा कर लेता है कि चलो हमारी रक्षा करेंगे, लेकिन नहीं, चुनने के बाद बदल जाते हैं, उल्लू बना देते हैं। चूँकि ये आप जानते हैं कि डेमो करेंसी यानी शपथ लेते हैं संविधान में कि मैं सत्य के अलावा कुछ नहीं बोलूँगा, सत्य ओनली वन सत्य। गीता के ऊपर हाथ रख के कैसे शीशा पीते हैं आप लोग सोच लीजिए। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जाति पात 101% होता है, इसलिए कि एक ईमानदार और पढ़ा लिखा व्यक्ति पीछे हो जाता है इस जात पात के आगे। इसलिए निवेदन है कि आप सजग होइए, शिक्षित होइए, संविधान को पढ़िए और जागरूक होइए, आगे बढ़िए। इन लुच्चों और बेवकूफ़ों के चक्कर में मत पड़िए, आप स्वयं अपने आप में कॉन्फिडेंस रखें। जय हिंद, नमस्कार। हम हैं Ajeet Kumar yadav. चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।